हेलो एवरिवन, वेल्कम अगीन टू लंगरी दितीमन, तो देखिए हमारा सेवन्थ क्लास का सेवन्थ चेप्टर जो है उसके कोशन अंसर चल रहे थी, जिसमें हमने 63 कोशन कम्प्लीट कर लिये हैं, जहां हमने जनजाती आंदुलन के बारे में पढ़ा, किसान आंदुलन के बारे में पढ़ा, और अब हम कुछ जो जन नायक हैं प्रमो को उनके बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है, तो ध्यान देना है, बहुत अच्छे तरीके से कोशन सुनना है, और आंसर देने की कोशिश करना है, सबसे पहले तो आपको चैप्टर पढ़ना था, जो मैंने आ बार बार इस चीज को मैं दोहराती रहती हूं, कि ये बुक्स जो हैं वो पढ़ना बहुत जरूरी है, किसी भी कम्टीशन के त्यारी के लिए, जो भी आप राजिस्तान में दे रही हूं, ठीक है, हर जगे, जहां भी जी के पूछा जाता है, कोशन यहीं से आते हैं, तो च जो है, वो आपका लास्ट येर रीट में भी पूछा गया था, गोविंद गुरु किस से प्रभावित थे, तो ये स्वामी दयानन सरस्वती जो थे, उन से बहुत प्रभावित हुए थे, गोविंद गुरु ने संप सभा की स्थापना कब की थी, 1903 इस्वी में गोविंद गुरु ने संप सभा की स्थापना की थी, नेक्स्ट दिखिए, कुश्यन नंबर 67, संप सब्द किस भासा का शब्द है, संप सब्द जो है, वह किस भासा का शब्द है, एक्जाम में आ सकता है, यह राजिस्धानी भासा का सब्द है, और इसका अर्थ होता है, संयोक्त का प्रेम और बंधुत्व होता है इनका क्या कार्य था इनका कार्य था कि आदिवासियों के अंदर जो बुरी आदते हैं उनको छुडाना और उसके बाद उन सबको एक करके और उनमें जागरती पैदा करना उन्हें सिक्षित करना उन्हें उनकी अधिकारों के बारे में जागर कराना अर्जुनलाल सेठी का सम्मंद किस रियासत से था अर्जुनलाल सेठी का सम्मंद जैपूर रियासत से था वर्दमान विध्याले की स्थापना जैपूर में किस ने की थी तो अर्जुनलाल सेठी इन्होंने जैपूर में वर्दमान विध्याले की स्थापना की थी ठीक इनको ग्यान था अर्जुनलाल सेठी कितनी भासाओं के जानकार थे तो मैंने आपको बताया अंग्रेजी पार्सी संस्कृत अर्भी और पाली यानि पांच भासाओं के विद्वान थे अर्जुनलाल सेठी राजिस्थान में ससस्त्र विद्रोह का जिम्मा किसे सौपा गया राजिस्थान में ससस्त्र विद्रोह का जिम्मा किसे सौपा गया अर्जुनलाल सेठी को सौपा गया था चेताबनी राचुंगटिया की रचना किस ने की थी? most important question है जहाँ पर exam में option में आ जाता है अर्जुनलाल सेठी केसरी सिंग बारहट विजय सिंग पतिक तब हम हो जाते हैं confused और आंसर जो है इसका सही ये है कि चेताबनी राचुंगटिया केसरी सिंग बारहट ने इसकी रचना की थी? किस क्रांतिकारी का वास्तविक नाम भूप सिंग था तो विजय सिंग पतिक का वास्तविक नाम क्या था? भूप सिंग था ठीक है? और देखें केसरी सिंग बारहट जो थे जिन्होंने चेताबनी राचुंगटिया जो प्रसिद सोरट लिखे थे तेरा सोरटे लिखे थे सोरटे यानि दो है तो उन्होंने मिवाड के जो महाराना थे उनको बिर्टिश आशन के विरुद सच्चियत किया था वहां जाने से रोका था जब जो राना फते सिंग थे वो दिल्ली दरवार में जा रहे थे नेक्स्ट देखिए कुशन 74 विजे सिंग पति जिनका वास्तरिक नाम क्या था भूप सिंग गुरजर इनका जन्म कहां हुआ था अब देखिए इनका जन्म जो है वह है यूपी में होता है बुल भूमिगत भी हो जाते हैं और वहां से भी ग्रांती करते हैं राजिस्थान सेवा संकी स्थापना किस ने की थी राजिस्थान सेवा संकी स्थापना 1919 में विजे सिंग पतिक ने की थी और हमने देखिए इसी चेप्टर का जो वीजियो था फर्स्ट वीजियो तो उसमें मैं ने आपको बताया था कि उपर माल पंच बोर्ड की स्थापना किसके द्वारा की गई थी तो वह है विजे सिंग पतिक के द्वारा की गई थी तो याद रखना है विजे सिंग पतिक जो है इनका जन्म कहां होता है यूपी में होता है ठीक है कलती से भी राजिस्थान नहीं कर तो इन्होंने बिजूलिया किसान आंदोलन का नेत्रत्व किया था और 1919 में राजिस्तान सेवा संगी स्थापना भी किसने की विज्य सिंग पतिक ने नेक्स्ट दीखिए, कुश्चन 77, सेट दामुदर दास राथी का जन्म कहां हुआ, तो इनका जन्म पोकरंड मारवाड में हुआ था, ठीक है, और रास्ट्रिय जर्चाओं की और इनका बचपन से ही जुकाव था, और इनके मित्र थे राव गोपाल सी, नेक्स्ट दीखिए, 78 कुश्चन है, किस क्रामतिकारी को पकड़ने के लिए, कोटा सरकार और बिहार सरकार ने बड़ा इनाम रखा, तो यहां पर कोटा सरकार और बिहार सरकार, दोनों सरकारों ने इनाम रखा था, इन क्रामतिकारी को पकड़ने के लिए, कौन है वो, जोरावर सिंग बारहत को पकड़ने के लिए कोटा सरकार और बिहार सरकार ने बहुत बड़ा इनाम रखा था केसरी सिंग बारहट के पुत्र का क्या नाम था? केसरी सिंग बारहट के पुत्र का क्या नाम था? तो देखिए कुमर परताप सिंग जो है इनके बेटे का नाम था किसका? केसरी सिंग बारहट के पुत्र का नाम था कुमर परताप सिंग याद रखेंगे इस चीज़ को और इनके ही भाई जो थे ठाकुर जोरावर सिंग बाहरत थे लॉर्ड होर्डिंग पर चांदनी चौक में किसने बम पैका था लॉर्ड होर्डिंग पर चांदनी चौक में किसने बम पैका तो रास बिहारी बोस के साथ जोरावर सिंग बारहट जो थे इन्हों ने बम पैका था चांदनी चौक में लॉर्ड होर्डिंग पर ठीक है नेक्स्ट देखेंगे ठाकूर केसरी सिंग बारहट के छोटे भाई कौन थे ठाकूर केशरी सिंग बारहट के छोटे भाई कौन थे? तो मैंने आपको बताया, इनके भाई का नाम था ठाकूर जोरावर सिंग आशा नाड़ा इस्टेशन मास्टर ने किसे अपनत्व का ढूंग करके गिरफतार किया था तो आशा नाड़ा इस्टेशन मास्टर ने ऐसा ढूंग रचाया था जिससे की एक क्रांतिकारी जो थे उनको गिरफतार कर लिया गया था तो ये क्रांतिकारी थे कुवर प्रताप सींग, याद रखेंगे कि प्रताप जो है वो जब जोधपूर होकर आ रहे थे, तो यहाँ पर आसा नाडाई स्टेशन मास्टर ने इनके साथ ऐसा ढोंग रचा और इन्हें गिरफतार करवा दिया गया और उसके बाद इन्हें बरे गया था, तो इन्हें गिरफतार करके बरेली जेल में भेज दिया गया था, राव गोपाल सींग को कहां नजर्बन किया गया था, इन्हें कहां नजर्बन किया गया था, ठीक है, इनके साथ में जो विजे सिंग पतिक इनके साथ में ही थे, और कुस दिनों बाद यह दोनों ही वहां से लापता हो जाते हैं गोपाल सिंग को किस जेल में रखा गया था इंपोर्टेंट है परताप सिंग को बरेली जेल में रखा गया था वहीं पर गोपाल सिंग को इन्हें सलेमावाद में पकड़ा गया और उसके बाद इन्हें तिहार जेल में भेजा गया था तो ये कुछ ग्रांतिकारी थे जिनके नाम याद रखने हैं आपको इन्हें किस जेल में भेजा गया था ठीक है तो ये सभी चीज़ें आप याद रखिएगा तो यहाँ ये चैप्टर जो है वो आपका complete होता है तो next video में हम next chapter करेंगे chapter number 8 तब तक आपको इसको revise करना है चलिए मिलते हैं next video में Thank you